नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज की वीडियो की शुरुआत इन खूबसूरत गुलाब के साथ, बहुत ही अच्छे गुलाब खिल रहे हैं मेरे इस पौधे में और एक साल का ये मेरा प्लांट होने वाला है, यानी कि ये डेढ़ साल का है, वैसे तो एक साल का कंप्लीट हो चुका है। और बहुत ही अच्छी मुझे इसमें फ्लावरिंग पिछले साल भी मिली थी और इस साल भी मिली है। तो कुछ प्लांट्स आपके पास ऐसे आ जाते हैं जो सालों साल चलते रहते हैं। और देखिए इस गुलाब ने बारिश भी झेल ली और गर्मी भी झेल ली, तो ये काफ़ी हार्डी प्लांट है। तो ये देखिए आज बहुत ही सुंदर फूल खिले हैं और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि मटर के बीज कैसे उगाने हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एक छोटी सी रिक्वेस्ट के साथ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियोस रहेंगी वो सब आप तक डायरेक्टली नोटिफिकेशन के रूप में पहुंचती रहेगी। तो बहुत ही खूबसूरत एक वाटर लिली, एक रेन लिली, वाटर लिली नहीं, वो भी खिला है क्योंकि अभी बादल वाले मौसम हो रहे हैं और विंटर सीड्स लगाने के लिए ये बेस्ट टाइम है। अगर आपने अभी तक नहीं लगाया है तो अभी भी लगा सकते हैं आप। नवंबर पूरा आपके पास रहता है सीड्स लगाने के लिए। तो आज मैं मटर के बीज लगाऊँगी और मेरा छोटा सा खेत जो मैंने एक दिन पहले ही रेडी कर लिया था, मिट्टी तो पहले से डली हुई थी और इसमें खाद भी काफ़ी अच्छी मिली हुई थी और रेत भी मिली हुई है, सब कुछ बहुत बढ़िया। मिट्टी ऐसी होनी चाहिए कि आप मुट्ठी भर के मिट्टी उठाएँ तो वो आपके हाथ में आ जानी चाहिए, बिल्कुल एकदम पोरस। और एक दिन पहले मैंने इस ग्रो बैग में पानी डाल के छोड़ दिया था और उसके बाद यानी कि कल और आज मैंने इसमें बीज लगाने के लिए मैं रेडी हूँ, क्योंकि थोड़ी नमी आ जाती है मिट्टी में तो बीज भी अच्छे से सेट हो जाता है और वो गुड़क के इधर उधर नहीं जाता है मिट्टी के अंदर और आसानी से ग्रो हो जाता है। मिट्टी भी सेट हो जाती है थोड़ा सा पानी एक दिन पहले डालने से। तो ये टिप्स आप याद रखिएगा, ये एक छोटे ये छोटे छोटे टिप्स ही हैं जिनकी वजह से आपके प्लांट्स अच्छे से ग्रो हो पाते हैं और जर्मिनेशन रेट पर भी इसका बहुत अच्छा असर पड़ता है। अब देखिए मैं एक छोटी छोटी सी क्यारीज बनाऊँगी, यानी कि क्यारी बनाने से एक तो आपको कितनी दूरी पर पौधा बीज लगाना है वो पता चल जाता है और दूसरी बात ये है कि बीज कितने डालने हैं ये भी समझ में आ जाता है। तो आपको कम से कम एक हाथ की दूरी पर मैं आपको तीन चार लाइनें बना के बताती हूँ। एक हाथ मतलब एक हथेली जो आपकी होती है उतनी दूरी पर आपको छोटी छोटी क्यारीज बनानी है और क्यारी कितनी गहरी बनानी है वो भी मैं आपको अभी बताती हूँ। तो मटर का बीज जितना गहरा, जितना मोटा होता है उतनी ही गहरी आपको क्यारी बनानी है। अगर आप क्यारी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप लकड़ी से या किसी भी दूसरी चीज़ से आ, होल बना सकते हैं। और मुझे क्यारी बनाना ज़्यादा इजी लगा इतने बड़े ग्रो बैग में, क्योंकि मैं बीज थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लगाऊँगी, क्योंकि अगर ज़्यादा प्लांट्स हो जाएँगे तो मैं उनको थीन कर सकती हूँ, यानी कि मैं उन्हें हटा सकती हूँ बीच बीच में से। लेकिन अगर मैं बिल्कुल परफेक्ट लगाऊँगी कि नहीं, इतनी दूरी पे यही मुझे लगाना है बीज तो हो सकता है वो आगे जर्मिनेट ना हो और प्रॉब्लम आए। तो अगर आप चाहें तो आ, मटर के बीज को एक दिन पहले पानी में भिगो के भी रख सकते हैं। और अगर आप पानी के अंदर भिगो कर नहीं रखना चाहते हैं, मैं जैसे कि मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं पानी के अंदर भिगो कर नहीं रख रही हूँ, मैं बस डायरेक्टली ही लगाऊँगी। और पाँच से छः दिन में इनका जर्मिनेशन रेट बहुत ही अच्छा आपको मिल जाएगा। क्यारी बनाने के बाद आप बीज को थोड़ा लाइन में जो ये जो लाइन है, इस लाइन में आप बीज को थोड़ा पास पास लगाएँ। क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि एक बीज जर्मिनेट हो और दूसरा भी जर्मिनेट हो तो दोनों में से कोई ना कोई एक बीज तो जर्मिनेट होगा, इसलिए एक हथेली की दूरी पर हमने ये लाइंस बनाई है, लेकिन बीज जो हम लगा रहे हैं इस लाइन में, ये हम थोड़े पास पास लगाएँगे, बाद में हम इसे थीन कर सकते हैं। देखिए, आप टेरेस गार्डनिंग करते हैं तो आपको थोड़े से सीड्स पास पास लगाने होंगे, क्योंकि आपके पास कोई फार्म तो है नहीं कि आप बस बीज डाल देंगे, वो ऑटोमेटिकली ज़मीन में आराम से ग्रो होता रहेगा। अगर ज़मीन होती है तो इतने पास पास बीज भी बीज भी आराम से सर्वाइव कर जाते हैं। बीज के सर्वाइव करने पर डिपेंड करता है बीज को ग्रो करना। तो अगर आप आप जर्मिनेशन जर्मिनेशन रेट और फ्रूट्स भी आप अगर अपने पौधे से ज़्यादा चाहते हैं तो उसे प्लेस करने से पहले आपको कितनी दूरी पे लगाना है ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो बस अब ये इस तरीके से मैंने बीज रख दिए हैं और बीज के ऊपर उतनी ही मिट्टी डालूँगी जितना वो ढक जाएगा। और ये देखिए मैं डाल रही हूँ मिट्टी इसके ऊपर और इसके बाद मैं इसे हाथों से प्रेस कर दूँगी। मिट्टी को हाथों से प्रेस कर दूँगी ये इस तरीके से, ताकि बीज एकदम सेट हो जाए और वो जब मैं पानी डालूँगी तो इधर उधर ना फैले या ज़्यादा गहराई में ना चला जाए। इसलिए हाथों से प्रेस करना, मिट्टी को सख्त करना ज़रूरी है। खेतों में जब बीज लगाए जाते हैं तो आजकल तो ट्रैक्टर से सब कुछ इजीली हो जाता है, क्यारीज भी बन जाती है, कितनी गहरी बनानी है, बीज को ऊपर की तरफ़ रखना है, बीज को कितना गहराई में रखना है, सब कुछ ट्रैक्टर पे डिपेंड होता है, वो सब कर लेता है। और उसके बाद उसमें ही रोटर आता है, वही रोटर चला दिया जाता है तो वो मिट्टी बीज के ऊपर चली जाती है, क्यारी बन जाती है और फिर रोटर चलाने से वो क्यारी के आसपास वाली मिट्टी आसानी से उसके ऊपर चली जाती है। खैर, हम खेती तो नहीं करना चाहते और लेकिन मैं ये मटर के बीज स्पेशली बता, बताना चाहती हूँ कि मैं अपने बच्चों के लिए लगा रही हूँ ताकि मेरे बच्चे फ्रेश मीठी मटर तोड़कर अपने हाथों से खा सके और उसका क्या मज़ा होता है ये हमसे ज़्यादा कोई नहीं जानता कि अगर आपके पास खेत नहीं है, जैसे हमारे पास नहीं है तो हम लोग घर में ही मटर लगा के खा सकते हैं और उसका भी खेत का मज़ा भी हम घर में ही ले सकते हैं। तो आजकल हर सुविधा आपके घर पर हो गई है तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। आप छत पर भी इस तरीके के ग्रो बैग्स यूज़ कीजिए। अगर आपको इस तरीके के ग्रो बैग्स परचेस करना है, आसपास कहीं नहीं मिल रहे हैं रिजनेबल रेट में तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अमेज़ोन में आपको फ्लिपकार्ट पे और दूसरे जो भी ऐप हैं, उन पर इजीली अवेलेबल है। आपको जितनी प्राइस का चाहिए, उतनी प्राइस का आप ग्रो बैग मंगवाइए। और स्टैंड वाला ग्रो बैग भी आता है, जैसे मेरा ग्रो बैग तो इधर उधर फैल रहा है, लेकिन आप इसके आसपास गमले रख देंगे तो ये नहीं फैलेगा। लेकिन आपके पास गमले नहीं है तो आप स्टैंड वाला ग्रो बैग मंगवा लीजिए। हाँ वो थोड़ा कॉस्टली भी आता है। और देखिए, ये मैंने अब मिट्टी को अच्छे से प्रेस कर दिया और अब मैं पानी डाल रही हूँ इसमें। पानी में इतना अच्छे से पिलाऊँगी कि अगली बार तभी पानी डालूँगी जब इसकी ऊपर की सरफेस ड्राई हो जाएगी। तो ये देखिए पूरी, अब पूरी तरह मैंने मिट्टी को भिगो दिया है और मैं इसके ऊपर कोई भी दरी या कुछ भी कपड़ा वगैरह कुछ नहीं ढकूँगी, इसे फुल सनलाइट में रखूँगी क्योंकि ये विंटर सीज़न की सब्ज़ी है तो इसे फुल सनलाइट की ज़रूरत होगी। सीड को जर्मिनेट होने में भी फुल सनलाइट की ज़रूरत होगी। खेतों में कौन ढकता है? कोई नहीं ढकता है। तो इसे फुल सनलाइट में रहने दीजिए और अपनी सब्जियों को उगते हुए अपने आँखों से देखिए और बहुत ही अच्छी तरीके से <laughs> ये मैंने लगा के आपको दिखाई है। I hope ये देखिए आई आइट साइड में मैंने ये पॉट्स रख दिए जहाँ जहाँ से बैग फैल रहा है। इधर भी मैं लगा दूँगी ताकि पानी डाले तो मिट्टी फैले नहीं। और जब प्लांट्स निकलेंगे तो हमें कितने रखने हैं, कितने नहीं रखने हैं, वो भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। क्या मैं फर्टिलाइज़र दूँगी, कैसे केयर करूँगी, सब कुछ मैं आपको दिखाऊँगी। तो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। और I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।